Hello everyone, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में आपको princess cut A line kurti की Cutting & Stitching बताऊंगी। तो यहाँ पर मेरे पास कुछ लेफ़्ट ओवर फैब्रिक है। तो ये फैब्रिक मेरे पास वन मीटर है और ये कुछ बॉर्डर है मेरे पास सेम फैब्रिक में, और यहाँ पर ये प्लेन फैब्रिक मेरे पास टू मीटर है जो कि एक साड़ी से बचा हुआ फैब्रिक है। और ये लाइनिंग मैंने टू मीटर ली है। आप चाहे तो न्यू फैब्रिक भी लेकर के इस टाइप की ड्रेस को बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी कटिंग लाइनिंग पर करेंगे। तो यहाँ पर मैंने लाइनिंग को फोर फोल्ड में करके रख लिया है। ये इसका फोल्डेड साइड है और यहाँ पर ओपन साइड है। ये फोर लेयर्स में है। अब हम इसकी मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले हम शोल्डर की मार्किंग करते हैं। तो शोल्डर हमारा है फोर्टीन इंच, तो फोर्टीन का हाफ होगा सेवन इंच। तो यहाँ सेवन इंच पर मैं मार्क करूँगी। और यहाँ पर Princess Cut मैं बना रही हूँ, तो इसके लिए मैं आर्म होल है इसका हाफ इंच ज़्यादा रख रही हूँ। तो यहाँ साढ़े सात इंच मैं आर्म होल ले रही हूँ। तो अब हम बस्ट की मार्किंग करेंगे। तो बस्ट की मार्किंग के लिए हमारा बस्ट का जो भी साइज़ है उसका फोर्थ पार्ट करेंगे, प्लस वन इंच हम एक्स्ट्रा उसमें Princess Cut के लिए ऐड करेंगे। बाद में मैं यहाँ पर टू इंच स्टिचिंग मार्जिन भी रखूँगी। अभी मैं यहाँ टेन इंच पर मार्क कर रही हूँ। और बस्ट से सेवन इंच नीचे हमारा वेस्ट का मार्किंग होता है, तो वेस्ट में भी हम सेम इसी तरीके से करेंगे, उसका फोर्थ पार्ट करेंगे और उसमें वन इंच ऐड करेंगे हम Princess Cut के लिए। तो यहाँ पर मैं नाइन पॉइंट फाइव इंच पर मार्क कर रही हूँ। वेस्ट से सेवन इंच नीचे हम हिप की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ सेवन इंच नीचे मैं हिप के लिए मार्क कर रही हूँ। अब यहाँ हमारा जो भी हिप का साइज है उसका फोर्थ पार्ट करेंगे, प्लस वन इंच इसमें Princess Cut के लिए ऐड करेंगे। मैं यहाँ टेन पॉइंट फाइव इंच पर मार्क कर रही हूँ। अब इन तीनों पॉइंट को हमें आपस में मिला देना है। उसके बाद two inch extra stitching margin इस तरीके से लेते हुए हम मार्क करेंगे। तो वेस्ट लाइन तक मार्क करने के बाद हम इसे आपस में ज्वाइंट कर लेंगे और उसके बाद नीचे पूरे में एक्सटेंड कर देंगे हम इसको, क्योंकि ये ए लाइन में बना रही हूँ मैं।
उसके बाद आर्म होल के लिए जितना लेंथ मैंने लिया है उसका सेंटर निकालेंगे और यहाँ से वन इंच पर मार्क करेंगे और अब हम कर्व का शेप दे देंगे। तो इस तरीके से आर्म होल भी ड्रॉ हो गई हमारी। उसके बाद हम इसकी शोल्डर भी हाफ इंच नीचे की तरफ मार्क कर लेंगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने कटिंग कर ली है। अब इसमें से बैक का पार्ट हम रिमूव कर लेंगे और अब हम फ्रंट में Princess Cut ड्रॉ करेंगे।
तो सबसे पहले मैं यहाँ पर फ्रंट का आर्म होल जो है वो वन इंच अंदर की तरफ डीप करूँगी। तो इस तरीके से हम फ्रंट का आर्म होल अपना मार्क कर लेंगे और उसके बाद कर्व का शेप देंगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। उसके बाद टू इंच एक्स्ट्रा जो हमने स्टिचिंग मार्जिन छोड़ा है उसको छोड़ते हुए हम अपने आर्म होल को मेज़र कर लेते हैं। तो यहाँ पर मेरा आर्म होल जो है वो टेन इंच आ रहा है, तो हम उसका सेंटर फाइव इंच पर मार्क करेंगे। उसके बाद शोल्डर से इलेवन इंच नीचे हम मार्क करेंगे और हमारा फोल्डेड साइड जहाँ है वहाँ से हम फोर इंच पर मार्क करेंगे। इसी तरीके से फोर इंच हम मार्क करते जाएंगे पूरे नीचे तक। अब इन सारे पॉइंट्स को मैं आपस में ज्वाइंट कर लूँगी। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। यहाँ कटिंग हो गई है। अब ये साइड वाले पार्ट को मैं अलग रख लेती हूँ। सबसे पहले ये जो सेंटर का पार्ट है ये इसके ऊपर मेन फैब्रिक मैं जो प्रिंटेड वाला है वो रखते हुए कट कर लूँगी। तो यहाँ पर ये मैंने कट कर लिया है सेंटर का पार्ट कुछ इस तरीके से। अब इसे मैं साइड में रख दूँगी। अब बैक पार्ट की लाइनिंग जो मैंने कट की थी उसे मैं यहाँ पर प्लेन वाले फैब्रिक पर रख करके और इस तरीके से कट कर लूँगी। बॉर्डर को भी मैं हाफ इंच का स्टिचिंग मार्जिन छोड़ते हुए कट करके रिमूव कर रही हूँ। बाद में हम बॉर्डर अटैच करेंगे। तो इस तरीके से हमारे बैक पार्ट की भी कटिंग हो गई है। इसी तरीके से फ्रंट का जो साइड का पैनल था वो भी मैंने कट कर लिया है।
अब यहाँ पर जो बीच वाला पैनल है हमारा Princess Cut का, वो लेंथ में थोड़ा सा छोटा है, तो हमारे पास जो बॉर्डर है उसे मैं यहाँ पर अटैच कर लूँगी, तो इसका लेंथ बिल्कुल बराबर आ जाएगा। तो यहाँ पर तीनों पैनल को मैंने लाइनिंग के साथ इस तरीके से उल्टा करके रखा है। अब हमें इन्हें आपस में ज्वाइंट कर लेना है लाइनिंग के साथ। तो यहाँ पर देखिए मैंने ज्वाइंट कर लिया है हमारे फ्रंट के तीनों पैनल को एक साथ। नीचे में मैंने जो ये बॉर्डर अटैच किया था तो साइड के भी दोनों पैनल में मैं इस तरीके से बराबर रखते हुए हम अपने बॉर्डर को स्टिच कर लेंगे। हमारी कुर्ती का जो बैक पार्ट है उसमें भी मैं लेस को अटैच कर लूँगी। तो ये लेस है मेरे पास, इसे मैं इस तरीके से फोल्ड करते हुए अटैच कर लूँगी।
तो हमें फ्रंट और बैक के दोनों पैनल को एक बराबर रखना है। इसीलिए ये जो फ्रंट का पैनल है उसे मैंने डबल फोल्ड करके रखा है। इसके ऊपर सेम एज it is हम बैक के पोर्शन को भी डबल फोल्ड करके रखेंगे और नीचे से थोड़ा सा राउंड में शेप देंगे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमारा फ्रंट और बैक दोनों का जो पार्ट है वो थोड़ा सा लेंथ में अलग-अलग है। तो पहले हम अपने फ्रंट के पार्ट में राउंड शेप देंगे, उसके बाद हम मेज़र कर लेंगे कि फ्रंट के पार्ट से बैक का पार्ट हमारा कितना छोटा है। जितना भी छोटा है हम सेंटर से उसको मेज़र करेंगे और वहाँ जितना आ रहा है तो लास्ट तक उसका लेंथ उसी तरीके से लेकर के हम मार्क कर लेंगे और उसके बाद उसकी कटिंग कर लेंगे। अब बैक के पार्ट में हमारी लाइनिंग का जो फैब्रिक है उसे डबल फोल्ड करते हुए हम स्टिच कर लेंगे। उसके बाद हम ये बॉर्डर अटैच करेंगे। तो यहाँ पर बॉर्डर अटैच करने के बाद फ्रंट का पार्ट हमारा इस तरीके से रेडी हुआ है। अब इसके नेकलाइन के लिए फैब्रिक है उसे मैंने इस तरीके से डबल फोल्ड करके रखा है और फोल्डेड साइड से मैं मार्क करूँगी यहाँ पर थ्री इंच जितना हमें नेक रखना है और डीप में रखूँगी फाइव इंच। इसका स्क्वायर बनाऊँगी और इसके नीचे मैं वन पॉइंट फाइव इंच का कट रखूँगी इस तरीके से। यहाँ राउंड शेप देंगे। टू इंच हम मार्क करते जाएंगे जो हमने शेप दिया है उसके अकॉर्डिंग। यहाँ से भी मैं टू इंच मार्क कर रही हूँ और इस तरीके से हम सारे पॉइंट को ज्वाइन कर लेंगे और कर्व का शेप दे देंगे। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो इस तरीके से फ्रंट नेक लाइन की मैंने कटिंग कर ली है। अब कुर्ती के सीधे साइड में इसको रखते हुए हमें अटैच करना है। तो पहले हम पिन से ज्वाइंट कर लेंगे, उसके बाद इस पर स्टिच लगाएंगे। हाफ इंच का स्टिचिंग मार्जिन लेते हुए। तो यहाँ मैंने स्टिच कर लिया है इस तरीके से। अब हमारा जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे कट कर लेते हैं।
यहाँ बीच में भी मैं कट लगा लूँगी। हमें ध्यान रखना है कि हमारा स्टिच ना कट हो। तो इस तरीके से हम इसके साइड को भी ट्रिम कर लेते हैं कॉर्नर्स को, ताकि ये फिनिशिंग के साथ हमारा नेकलाइन कंप्लीट हो। और पूरी में हम छोटे-छोटे कट्स लगाएंगे। अब इसे हम रॉन्ग साइड पे टर्न करेंगे इस तरीके से, और यहाँ पे कॉर्नर है इसे मैं अच्छे से बाहर की ओर निकाल लूँगी।
तो पिन की हेल्प से मैं ये बाहर की तरफ अच्छे से कॉर्नर को निकाल रही हूँ और उसके बाद हमें एक टॉप स्टिच लगाना है। तो यहाँ पर इसके ऊपर मैंने टॉप स्टिच लगा लिया है। तो ये गला हमारा बिल्कुल रेडी है। अब इस फ्रंट के पार्ट को हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और प्रिंसेस कट स्टिच करने के बाद थोड़ा सा आर्म होल टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है, तो हम इसे इस तरीके से अच्छा शेप देंगे और इसको ट्रिम कर लेंगे।
अब बैक नेक बनाने के लिए यहाँ मैंने फैब्रिक लिया है डबल फोल्ड में और फोल्डेड साइड से मैं यहाँ थ्री इंच पर मार्क कर रही हूँ और डीप भी मैं थ्री इंच ले रही हूँ। इस तरीके से स्क्वायर बनाएंगे और राउंड का शेप देंगे। इसके बाहर से 1.5 इंच पर मैं पूरे में मार्क कर लूँगी और इन सारे पॉइंट को हम आपस में ज्वाइंट कर लेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से मैंने कटिंग कर ली है। अब बैक पार्ट पे इसे अटैच करेंगे। तो बैक पार्ट का नेक लाइन मैंने इस तरीके से बीच से मार्क कर लिया है। इसके सीधे साइड में मैं इस तरीके से इसे प्लेस करूँगी और इसके पहले मैं दोनों साइड में बीच सेंटर से थ्री इंच पर मार्क कर लेती हूँ और उसके बाद हम नेकलाइन को वहाँ पर प्लेस करते हुए पिन से अटैच कर लेंगे, तो ये टेढ़ा मेढ़ा नहीं होगा। तो यहाँ पर मैंने हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए स्टिच कर लिया है और अब हम एक्स्ट्रा फैब्रिक की कटिंग कर लेते हैं। इसमें मैं छोटे-छोटे कट्स लगाऊंगी और उसके बाद इसको टर्न करके हम एक टॉप स्टिच कर लेंगे ऊपर से। तो मैंने फ्रंट नेकलाइन में इस तरीके से तुरपाई करके स्टिच कर लिया है और बैक का पार्ट जो है उसमें मैंने स्टिच नहीं किया है। और अब मैं इन दोनों के शोल्डर्स को
इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए स्टिच कर लूँगी। मैंने शोल्डर्स को आपस में ज्वाइंट कर लिया है। अब ये मैंने जो इस तरीके से फोल्ड किया था इसे मैं इधर की ओर मोड़ लूँगी दूसरी तरफ। तो हमारा जो शोल्डर है उसका स्टिच बहुत ही फिनिशिंग के साथ होगा। उसके बाद हम अपने बैक नेक के भी नेकलाइन को इस तरह से तुरपाई कर लेंगे। स्लीव्स की कटिंग करने के लिए मैंने यहाँ पर फोर फोल्ड में फैब्रिक लिया है। इसकी लेंथ मैंने 11 रखनी है, तो यहाँ पर 13 इंच का मैंने लेंथ रखा है और यहाँ पर 3 इंच हम इधर से मार्क कर लेंगे और हमारा जो भी आर्म होल रहता है उसे 2.5 इंच हम ज़्यादा रखते हैं इसका विड्थ। और इस तरीके से मैंने शेप दे दिया है और इसके, इसकी थिकनेस मैं यहाँ पर 5 इंच रखना है मुझे, तो यहाँ पर 1.5 इंच मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन रख के मार्क कर लिया है। और अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं।
हमारे स्लीव्स की कटिंग हो गई है। अब हमें फ्रंट स्लीव का शेप देना है। तो यहाँ पर दोनों रॉन्ग साइड को मैंने अंदर की तरफ प्लेस करते हुए इस तरीके से हाफ इंच पर मार्क कर लिया है और उसके बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर मार्क कर लेंगे ताकि हमें स्टिचिंग के टाइम पर याद रहे कि ये फ्रंट का पार्ट है। हमें अपनी स्लीव्स को दोनों साइड में इस तरीके से अटैच कर लेना है अपनी कुर्ती में। तो यहाँ पर स्लीव्स की सेंटर पॉइंट को मैं शोल्डर से इस तरीके से बराबर रख रही हूँ और स्टिच कर लूँगी। पहले वन साइड में हम स्टिच करेंगे, उसके बाद दूसरी साइड में स्टिच करेंगे। अब दूसरी साइड भी हम स्टिच कर लेते हैं। इसी तरीके से दोनों स्लीव्स को हमें अटैच कर लेना है और स्लीव्स का दूसरा साइड भी मैं यहाँ पर फोल्ड करके स्टिच कर लेती हूँ। आप चाहें तो लेस भी अटैच कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर कोई भी लेस अटैच नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये फैब्रिक ऑलरेडी इतना हैवी है। तो दोनों स्लीव्स मैंने अटैच कर ली है। उसके बाद मैंने जो स्टिचिंग मार्जिन छोड़ा था उसे छोड़ते हुए मैंने मार्क कर लिया है और पिन से भी अटैच कर लिया है ताकि स्टिचिंग में हमें प्रॉब्लम ना हो, हमारा कपड़ा ना खिसके। वेस्ट लाइन तक हमें एज it is जो मैंने मार्जिन छोड़ा था वैसे स्टिच करना है। उसके बाद हमें पूरा नीचे तक वैसे ही स्टिच कर लेना है सीधे, क्योंकि ये मैंने ए लाइन में आ, इसका शेप दिया है। तो दोनों साइड दो इंच का मार्जिन लेते हुए मैं स्टिच कर लेती हूँ। तो इस तरीके से मैंने स्टिच कर लिया है और अपनी कुर्ती को मैंने राइट साइड में टर्न कर लिया है। तो ये देखिए बहुत ही प्यारी कुर्ती हमारी बन करके रेडी हो गई है और नीचे की साइड में मैंने इसे फोल्ड कर लिया है। ये बहुत ही प्यारी सी कुर्ती हमारी लेफ़्ट ओवर फैब्रिक से बन करके रेडी है। और इसकी जो आ, ये मैंने साड़ी से बनाया है, ये साड़ी का फैब्रिक है और इस साड़ी से मैंने एक लहंगा और ब्लाउज़ भी बनाया है। वो उसका वीडियो आपने नहीं देखा है तो मेरे चैनल पर जा कर के चेक कर सकते हैं। स्टिचिंग का ट्यूटोरियल अपने चैनल पर डाला हुआ है। तो ये बहुत ही प्यारी सी कुर्ती हमारी बन करके रेडी है। फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी टाइप के वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
पास बने बेल आइकन को क्लिक करके ऑल सेलेक्ट कर लें।
मिलते हैं नए वीडियो में एक अच्छी और इंटरेस्टिंग आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।